दोस्तों नमस्कार, मैं हूं मनी पांडे और आप देख रहे हैं Bestan Banks. दोस्तों अगर आप भी घर बैठे एक ऑनलाइन जीरो बैलेंस खाता खोलना चाहते हैं और आप एक बेस्ट बैंक की तलाश में हैं जो कि जीरो बैलेंस अकाउंट के साथ साथ बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड करता हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। बने रहिएगा इस वीडियो में अंत तक। दोस्तों जिस बैंक के बारे में हम बात कर रहे हैं उस बैंक का नाम है AU small finance bank. इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे कि आप किस तरीके से AU small finance bank में एक जीरो बैलेंस खाता खोल सकते हैं। उससे पहले हम आपको AU small finance bank के इस अकाउंट के बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। दोस्तों ये जो अकाउंट है पूरी तरीके से जीरो बैलेंस अकाउंट है। जैसे ही आप यहाँ पर बैंक अकाउंट ओपन कर लेते हैं, आपका मोबाइल बैंकिंग यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया जाता है और आप पैसे वगैरह को भी ट्रांसफर कर पाते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको एटीएम कार्ड और चेकबुक की भी सुविधा मिल जाती है। बैंक अकाउंट ओपन करने के चौदह दिनों के अंदर आपके घर के एड्रेस पे एटीएम कार्ड और chequebook free of cost deliver कर दिया जाता है। सबसे अच्छी बात जो इस अकाउंट को पूरी तरीके से डिजिटल बनाता है वो है इस अकाउंट की वीडियो केवाईसी की सुविधा। आप घर बैठे वीडियो केवाईसी के माध्यम से आप अपने अकाउंट का फुल केवाईसी यानी कंप्लीट केवाईसी भी कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं किस तरीके से आपको AU small finance bank में एक ऑनलाइन जीरो बैलेंस खाता खोलना है। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।
दोस्तों AU small finance bank के साथ अपना एक ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए आपको सबसे पहले हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक account opening का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करके आपको AU small finance bank के इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। यहीं से आप अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहां पर account opening वाले लिंक पे क्लिक करके यहां पर आना होगा। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है। खाता खोलने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर भरना है। जो भी मोबाइल नंबर आप अपने बैंक के खाते से लिंक करवाना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर भरेंगे और यहाँ पर वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर आपने भरा है उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी AU bank द्वारा सेंड किया जाएगा। जो भी ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आता है वो ओटीपी आपको इस वाले बॉक्स में यहाँ पर भर देना है। ओटीपी भरने के बाद आपको वेरीफाई बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों ओटीपी वेरिफिकेशन के बाद यहाँ पर आपसे आपका लोकेशन का परमिशन मांगा जाएगा, तो यहाँ पर बेसिकली आपको लोकेशन का परमिशन अलाउ कर देना है। अगर आप मोबाइल फोन से ये प्रोसेस कर रहे हैं तो आपको अकाउंट खोलने से पहले अपने मोबाइल फोन का लोकेशन ऑन कर लेना है। अब यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर ऊपर आपका मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर नीचे की तरफ इस वाले बॉक्स में यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड का नंबर भरना है और यहाँ पर आपको यहाँ पर टिक करना है और नीचे यहाँ पर प्रोसीड का बटन रेड हो जाएगा। अब आपको प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। पैन कार्ड वेरिफिकेशन के बाद यहाँ पर अब आपसे आपके आधार कार्ड का डिटेल मांगा जाता है। बेसिकली यहाँ पर आपको अपने इस बॉक्स में आधार कार्ड का नंबर एंटर कर देना है। बारह डिजिट का आधार कार्ड का नंबर आप इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे। फिर यहाँ पर आप इस टर्म्स एंड कंडीशन के बॉक्स पे टिक करेंगे। टिक करने के बाद नीचे की तरफ यहाँ पर आपको गेट ओटीपी का ऑप्शन जो है रेड हो जाएगा। आपको गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। गेट ओटीपी के बटन पे क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे यहाँ पर अब आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है। सिंपली आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पे जो भी ओटीपी भेजा गया है उस ओटीपी को आपको इन बॉक्सेस में भर देना है। दोस्तों ओटीपी को भरने के बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक नीचे की तरफ कंफर्म का बटन रेड हो जाएगा। आपको कंफर्म वाले बटन पे यहाँ पर नीचे यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आधार ओटीपी वेरिफिकेशन के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आ जाता है। यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं।
पहला click here to complete the application by yourself, दूसरा click here to do a video call now और तीसरा click here to schedule a video call for later. दोस्तों सबसे पहले वाले ऑप्शन में आपको खुद से एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। दूसरे वाले ऑप्शन में आप वीडियो कॉल के माध्यम से आप एप्लीकेशन को फॉर्म को फिल कर सकते हैं, यानी अगर आप दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करके आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर एक वीडियो कॉल इनके कस्टमर केयर से कनेक्ट हो जाएगा और आपको आगे का फॉर्म फिल करने की जरूरत नहीं है। वीडियो कॉल में आपसे जो भी डिटेल्स यहाँ पर कस्टमर केयर मांगेंगे वो आपको प्रोवाइड करना होगा और आपका अकाउंट तुरंत के तुरंत वो खोल देंगे। लेकिन फिलहाल हमें अपने से अकाउंट को ओपन करना है तो हम पहले वाले option click here to complete the application by yourself पर क्लिक करेंगे। आपको भी मैं यही सलाह दूंगा कि अगर आपको वीडियो कॉल करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप पहले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करें, click here to complete the application by yourself पे। दोस्तों अब यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपके आधार कार्ड से बहुत सारे डिटेल्स ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिए जाएंगे, जैसे कि आपका नाम, आपका फोटो, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, साथ ही आपका कंप्लीट एड्रेस जो आधार कार्ड में है वो सारा चीज़ यहाँ पर डिटेक्ट कर लिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ पर्सनल डिटेल एडिशनल भरने होंगे खुद से। उसे भरने के लिए आपको यहाँ पर नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना होगा। इस पर क्लिक कीजिएगा। आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप मैरिड सेलेक्ट कीजिएगा, शादीशुदा नहीं है तो आप सिंगल सेलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको ईमेल आईडी भरना होगा। मोबाइल नंबर में ऑटोमेटिक आपका मोबाइल नंबर भरा हुआ होगा, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। साथ ही यहाँ पर नीचे आपको अल्टरनेट मोबाइल नंबर आप चाहें तो भर सकते हैं, यहाँ पर आप छोड़ भी सकते हैं, ये नेसेसरी नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर फादर्स नेम आपको भरना होगा, आपके पिताजी का नाम क्या है आप यहाँ पर भर देंगे। नीचे यहाँ पर आप अपने माता का नाम यानी मदर्स नेम को भरेंगे। फिर यहाँ पर नीचे आपको आना है परमानेंट एड्रेस, यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिल जाएगा। आपका कंप्लीट आधार कार्ड वाला एड्रेस ये है। यहाँ पर आपको नीचे स्टेट सेलेक्ट करना होगा, स्टेट को सेलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको सिटी सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों स्टेट और सिटी को आप सेलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पर नीचे आना है। नीचे यहाँ पर आपको सेलेक्ट योर कम्युनिकेशन एड्रेस का ऑप्शन दिया जा रहा है। अगर आपका आधार कार्ड का एड्रेस या फिर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस अलग-अलग है तो यहाँ पर आपको दूसरे ऑप्शन अदर एड्रेस पे क्लिक करना है, वरना पहले वाले ऑप्शन पे ही same as my permanent address वाले ऑप्शन पे ही रहने देना है। यहाँ पर बेसिकली आपको यहाँ पर अदर एड्रेस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर communication address one, communication address two, communication address three, तीन लाइन में आपको अपना एड्रेस भरना है, फिर पिन कोड भरना है, फिर स्टेट भरना है और फिर यहाँ पर सिटी भर लेना है। दोस्तों यहाँ पर बेसिकली आपको अपना कम्युनिकेशन एड्रेस निश्चित तौर पे भरिएगा, क्योंकि जो कम्युनिकेशन एड्रेस आप भरिएगा इसी कम्युनिकेशन एड्रेस पे आपका जो है एटीएम कार्ड भेजा जाएगा। तो यहाँ पर आप कम्युनिकेशन एड्रेस निश्चित तौर पे भर लीजिएगा ताकि आपका एटीएम कार्ड सही जगह पे पहुंच पाए। तो यहाँ पर हम बेसिकली चलिए अपने कम्युनिकेशन एड्रेस को फिल कर लेते हैं। इसके बाद नीचे आना है। नीचे यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करने के लिए बोला जाता है। अगर आप अपने खाते में नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यस वाले बटन पर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको नॉमिनी का नाम भरना होगा, नॉमिनी से क्या रिलेशन है वो सेलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ नॉमिनी का यहाँ पर कैलेंडर से सेलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको बताना है कि नॉमिनी का जो एड्रेस है वो आपके आधार कार्ड वाला ही अगर एड्रेस है तो आप पहले ऑप्शन पे सेलेक्ट रहने दीजिएगा। अगर नॉमिनी का एड्रेस कुछ और है तो यहाँ पर आपको अदर एड्रेस वाले बटन पर क्लिक करके address line one, address line two और एड्रेस लाइन थ्री में आपको नॉमिनी का कंप्लीट एड्रेस भरना है। फिर पिन कोड, स्टेट और सिटी यहाँ पर भर देना है। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें आपको भरनी होंगी। बेसिकली हम यहाँ पर नॉमिनी को ऐड नहीं करने वाले हैं तो हम यहाँ पर नो वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन का छोटा सा बॉक्स दिखेगा, इस वाले बॉक्स पे आपको टिक करना होगा। सभी फॉर्म को भरने के बाद यहाँ पर नीचे आपको नेक्स्ट का बटन देखने को मिल जाएगा। आपको ये नेक्स्ट का बटन फॉर्म भरने के बाद रेड हो जाता है तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों पर्सनल डिटेल्स को भरने के बाद जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको अपने इनकम के डिटेल्स को भरना होगा। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको उसके लिए ऑक्यूपेशन टाइप सेलेक्ट करना होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिस्ट में शामिल इन सभी वर्क्स में से आपको बताना होगा कि आप इनमें से किस तरीके का काम करते हैं। अगर आप प्राइवेट कंपनी में जॉब करके सैलरी पाते हैं तो आप सैलरीड प्राइवेट सेलेक्ट करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल और सेल्फ एम्प्लॉयड का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आप अनएम्प्लॉयड हैं, आप कोई भी काम नहीं करते हैं तो आप अनएम्प्लॉयड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स का भी ऑप्शन है, गवर्नमेंट सैलरीड का भी ऑप्शन है। अगर आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो आप गवर्नमेंट सैलरीड को सेलेक्ट करेंगे। हाउस वाइफ का भी ऑप्शन है और पॉलिटिशियन का भी यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाता है। आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इन सभी चीज़ों को सेलेक्ट करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको एनुअल इनकम सेलेक्ट करना होगा, तो आप एनुअल इनकम वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अगर आप जीरो से लेकर ढाई लाख के बीच में पैसे कमाते हैं तो आपको यहाँ पर पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। अगर आप ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में कमाते हैं तो आपको दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। उसके अलावा अगर आप दस लाख से ज़्यादा कमाते हैं तो आप मोर देन टेन लाख को सेलेक्ट करेंगे। आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। हम फिलहाल यहाँ पर जीरो टू ढाई लाख को सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारा इनकम बहुत ही कम है, तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको F A C T A C R S declaration देना होगा। तो यहाँ पर आपको बताना होगा कि are you a tax resident in, मतलब यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप इंडिया के अलावा किसी और कंट्री के टैक्स पेयर हैं। अगर आप भारत के अलावा किसी और कंट्री में टैक्स भरते हैं तो आप यस पे क्लिक करेंगे, वरना आपको यहाँ पर नो वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इन सभी चीज़ों को भरने के बाद नीचे जैसे ही आप भर लेंगे नेक्स्ट वाला बटन रेड हो जाएगा, आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अब यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा जहाँ पर आपको अपने अकाउंट डिटेल्स को सेलेक्ट करने होंगे। जैसे कि यहाँ पर जो है आपको AU digital saving account को सेलेक्ट रहने देना है, अगल बगल कोई भी चीज़ आपको सेलेक्ट नहीं करनी है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है it is a zero balance account. Basically ये जो AU digital saving account है ये जीरो बैलेंस अकाउंट है, पूरी तरीके से कोई भी पैसे इसमें मेंटेन नहीं करने हैं। आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बताई हुई है। तो यहाँ पर आपको AU digital saving account को ही सेलेक्ट रहने देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद इस अकाउंट के सारे डिटेल्स यहाँ पर आपको पढ़ने को मिल जाएंगे। सात परसेंट इंटरेस्ट मिलता है, इसके अलावा दो लाख रुपए तक का ट्रांजेक्शन मिलता है, रुपए का डेबिट कार्ड मिलता है और भी इंश्योरेंस वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। सभी चीज़ों को पढ़ने के बाद यहाँ पर आपको आपका एटीएम कार्ड का लुक भी देखने को मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से लुक आता है आपके एटीएम कार्ड का, इस पर आपका नाम भी प्रिंटेड रहेगा। यहाँ पर जो है डेबिट कार्ड के अलावा चेकबुक का भी ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, या अगर आपको डेबिट कार्ड नहीं चाहिए तो आप इस पर अनटिक भी कर सकते हैं। डेबिट कार्ड चाहिए तो टिक रहने दीजिएगा, चेकबुक वाले ऑप्शन पर भी टिक रहने दीजिएगा। अब यहाँ पर आपको फाइंड अस नियर you का एक ऑप्शन दिया जाता है। यहाँ पर आपका स्टेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आपको सिटी वाले बटन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको अपना सिटी सेलेक्ट कर लेना है। सिटी को सेलेक्ट करने के बाद आपको ब्रांच सेलेक्ट करने का नीचे ऑप्शन दे दिया जाएगा। बेसिकली आपको सेलेक्ट ब्रांच पे क्लिक करना है और आपको जो है यहाँ पर जो भी आपके आसपास ब्रांच है उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। ब्रांच को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों ब्रांच को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको फंडिंग के लिए बोला जाता है। अगर आप अपने खाते में पैसे डालना चाहते हैं तो यहाँ पर डाल सकते हैं, अगर नहीं डालना चाहते तो यहाँ पर जीरो रहने दीजिएगा और यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर दीजिएगा।
दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते ही आप account opening के लास्ट स्टेज में पहुंच जाते हैं, जहां पर अभी तक आपने जो भी डिटेल्स भरा है उन सभी डिटेल्स का एक बार रिव्यू आपको करना होगा। सभी डिटेल्स को एक बार यहाँ पर मैच कर लेना है। सभी डिटेल्स को यहाँ पर आप मैच कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर अगर आप किसी भी तरीके का गवर्नमेंट का डीबीटी यानी सरकार द्वारा किसी भी तरीके का पैसा अगर आपके खाते में आता है और आप उसे इस खाते में लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पे इस तरह टिक कर देंगे। अगर नहीं तो आप दूसरे ऑप्शन पे ही टिक रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स दिखेगा, इस बॉक्स पे आपको टिक करना है और यहाँ पर आपको प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों प्रोसीड बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर वीडियो केवाईसी का पेज खुल करके आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपने अकाउंट का वीडियो केवाईसी करना होगा। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से वीडियो केवाईसी का पेज खुल करके आ चुका है। दोस्तों जब तक आप वीडियो केवाईसी नहीं करेंगे तब तक आपके अकाउंट का डिटेल जैसे कि अकाउंट नंबर, एफएससी कोड वगैरह आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर वीडियो केवाईसी करने के लिए आपको क्या करना है, दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, click here to complete your KYC और दूसरा option click here to schedule your video KYC. अगर आप तुरंत के तुरंत वीडियो केवाईसी करना चाहते हैं तो आप पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप वीडियो केवाईसी को शेड्यूल करना चाहते हैं, बाद में करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको click here to schedule a video KYC, इस पर आपको क्लिक करना होगा। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो अब आपको यहाँ पर डेट सेलेक्ट करना होगा कि आप कौन से तारीख को आप वीडियो केवाईसी करना चाहते हैं। तो यहाँ जैसे कि हमने ऊपर यहाँ पर डेट को सेलेक्ट कर लिया है कैलेंडर से, फिर यहाँ पर टाइम स्लॉट पे क्लिक करके जिस भी टाइमिंग में आप फ्री हैं उस टाइम को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे वीडियो केवाईसी करने के लिए और यहाँ पर कंफर्म वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। दोस्तों जैसे ही आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका स्लॉट जो है वीडियो केवाईसी का वो बुक हो जाएगा और आपका वीडियो केवाईसी भी शेड्यूल हो जाएगा। दोस्तों अब यहाँ पर आपको करना क्या है, इसी टाइमिंग पे आपको यहाँ पर आके वीडियो केवाईसी को कर लेना है। दोस्तों जैसे ही आप वीडियो केवाईसी कर लेते हैं आपका जो अकाउंट है वो तुरंत के तुरंत खुल जाता है। आपका अकाउंट नंबर, एफएससी कोड आपको हाथों हाथ दे दिया जाता है। साथ ही आप मोबाइल बैंकिंग का भी इस्तेमाल तुरंत के तुरंत कर पाते हैं। यहाँ पर आपका एटीएम कार्ड भी आपको दे दिया जाता है, आप एटीएम कार्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका फिजिकल कॉपी आपके एड्रेस पे भेज दिया जाता है। दोस्तों मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप जो है यहाँ पर तुरंत के तुरंत ही वीडियो केवाईसी को कर लें। यहाँ पर आपको पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके तुरंत के तुरंत वीडियो केवाईसी को कर लेना है, क्योंकि दूसरे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके अगर आप वीडियो केवाईसी करते हैं तो आपको बहुत सारी दिक्कत आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप वीडियो केवाईसी कर सकते हैं। अब यहाँ पर वीडियो केवाईसी शेड्यूल कर देते हैं। उसके बाद से आपके ईमेल पे वीडियो केवाईसी का लिंक आएगा, आप उस ईमेल में जाएंगे और वीडियो केवाईसी के लिंक पर दिए गए टाइमिंग पे, यानी जो भी आपने टाइम सेलेक्ट किया है उस टाइम पे क्लिक करके आप वीडियो केवाईसी को कर लेंगे। उसी टाइम पे आपको लिंक पे क्लिक करना है और आपका एक वीडियो कॉल कनेक्ट हो जाएगा। आप जो है पैन कार्ड, आधार कार्ड और एक पेन पेपर सादा रखिएगा अपने पास में, इसी के द्वारा आपका वीडियो केवाईसी वहां पर कंप्लीट किया जाएगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है वीडियो केवाईसी का। यहाँ पर आपको सिर्फ पैन कार्ड, आधार कार्ड दिखाना है, आपका एक सेल्फी क्लिक किया जाएगा, आपको सिग्नेचर करना है और आपका वीडियो केवाईसी कंप्लीट। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप AU small finance bank के साथ अपना एक बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं जीरो बैलेंस के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, इस पर comment कीजिएगा और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर।